omshanti. 10 जनवरी के ईश्वर वरदान में आप सबका स्वागत है। सहन शक्ति और सत्यता ये दोनों साथ साथ चलती हैं। अगर सत्यता है तो आप किसी भी बात को सहन कर लोगे, क्योंकि आपको पता है कि अंत में सत्यता प्रूव की जाएगी, ऑटोमेटिकली सिद्ध हो जाएगी, हमें किसी को प्रूव करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो इसी तरह से परमात्मा कहते हैं, सहन शक्ति की धारणा द्वारा सत्यता को अपनाने वाले सदा के विजयी भवा। दुनिया वाले कहते हैं कि आजकल सच्चे लोगों का चलना ही मुश्किल है, है ना। दुनिया वाले क्या कहते हैं कि भाई अगर आप थोड़ा सा मैनिपुलेशन नहीं करोगे, झूठ नहीं बोलोगे तो चलोगे कैसे, है ना। थोड़ा सा गड़बड़ करना पड़ता है, थोड़ा तो चलता है, थोड़ा बहुत तो कुछ नहीं होता है, भगवान भी माफ़ कर देगा। झूठ बोलना ही पड़ेगा। कई ब्राह्मण आत्माएँ भी समझती हैं कि कहाँ कहाँ चतुराई से तो चलना ही पड़ेगा, है ना। अगर ब्राह्मण परिवार के अंदर भी हम रहते हैं, अगर हम सेंटर में भी रहते हैं या घर बार में रहते हैं, तो वहाँ पर भी अगर मेरे को चतुराई तो यूज़ करनी पड़ेगी, तभी मैं आगे बढ़ पाऊँगा। लेकिन ब्रह्मा बाप को देखा सत्यता व पवित्रता के लिए कितनी ऑपोजिशन हुई, फिर भी घबराए नहीं। ब्रह्मा बाबा को बहुत कुछ ऑपोजिशन फेस करनी पड़ी। अपने ब्राह्मण परिवार वालों से भी उनको सुनना पड़ा, बाहर वालों से भी उनको सुनना पड़ा, है ना। कोर्ट में भी कई केसेस वेसेस चले जो कंप्लेन करी थी उसके अनुसार, लेकिन फिर भी सत्यता जहाँ थी तो वो अचल अडोल अंगद जैसे रहे। तो हमारे अंदर भी जब सत्यता है तो हमें किसी को प्रूव करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ना हमें क्रोधित होकर के किसी को सिद्ध करने की ज़रूरत पड़ती है कि मैं राइट हूँ। चुप रहेंगे, समय अनुसार हर चीज़ सिद्ध हो जाती है, लॉ है। फिर परमात्मा कहते हैं हमें आप बाद में, तो बाबा कहते हैं बाद में कि ब्रह्मा बाबा को जब ये सब कुछ सहन करना पड़ा, लेकिन उन्होंने कुछ भी मैनिपुलेशन, डिप्लोमेसी या कुछ भी गलत इम्प्योर चीज़ें या इम्प्योर तरीके नहीं अपनाए। पवित्रता से उन्होंने काम किया हर चीज़ में, जो था जैसा था उसको सीधा सिद्ध करा। तो सत्यता के लिए सहन शक्ति की आवश्यकता होती है। सत्यता अगर आपके अंदर सच है, अगर आपने कुछ गड़बड़ नहीं करी है, गलत नहीं किया है, झूठ नहीं बोला है, बुरे कर्म नहीं किए हैं, तो उसके लिए सहन शक्ति की आवश्यकता होती है। अगर आपने नहीं किया है कुछ गलत तो आपको कोई दस बारी बीस बारी पूछे उस चीज़ के बारे में, आप सिंपल बिना आप घबरावे बोलोगे नहीं मैंने नहीं किया हुआ है। लेकिन हमने अगर कुछ गलत किया है, अगर वो कोई दस बारी बीस बारी क्वेश्चन पूछे तो आप क्या करोगे, आप अट, अटक जाओगे वहाँ पर, या आप वहाँ पर अकड़ जाओगे, या वहाँ पर आप क्रोधित हो जाओगे, या फ्रस्ट्रेट हो जाओगे और फ्रस्ट्रेट होकर बोलोगे ऑटोमेटिकली। तो सहन करना पड़ता है, झुकना पड़ता है, सहन करना पड़ता है। लोग हमारे साथ बुरा कर रहे हैं, झुकना पड़ता है अभी हाँ जी ओके जी ठीक है जी हम कर लेते हैं, जैसे आप कहते हैं। हार माननी पड़ती है, है ना, कि हाँ हम हार गए चलो ठीक है, लेकिन वह हार नहीं है, सदा की विजयी है। वह हार नहीं है जो हमें दिख रहा है, हार हार है, वो हार नहीं है, क्योंकि वो किसी और का अगर अभिमान है, हम अपने जगह पर राइट हैं, लेकिन कोई और अपने अभिमान से कुछ करने की कोशिश कर रहा है तो वो गलत हो जाएगा। वो लंबे समय के लिए वो कर्मों के अनुसार वो आगे जीवन में बढ़ते हुए वो गलत हो जाएगा।
और हम जो है सत्यता से चल रहे हैं, झुक गए हम, चलो ठीक है, किसी ने मैनिपुलेट किया, किसी ने कुछ गड़बड़ करी और नुकसान हमें दिख रहा है, लेकिन हम झुक गए, उसमें हमारी जीत होगी बिकॉज़ हमें आगे बढ़ना है ना। आगे कौन सी एनर्जी लेके जाना है, आगे कौन सी भावनाएँ लेके जाना है, डर की भावना कि हमें लेके जाना है, बिल्कुल सच्ची भावना से आगे बढ़ना है। तो जो भी हो रहा है अच्छा हो रहा है, जो होगा अच्छा होगा, और जो होने वाला है बहुत ही अच्छा है ना, और जो हुआ वो तो बहुत ही अच्छा ऑब्वियसली। तो सदा की विजयी हैं। तो ये बहुत अच्छे से सुने, सहन करना पड़ता है, झुकना पड़ता है, हार माननी पड़ती है, लेकिन वह हार नहीं है, सदा की विजयी है। तो इसको और गहराई से समझेंगे तो आप भी और समझेंगे कि हाँ, हम brahmakumaris में आए, इस ज्ञान को समझें और डीपली जाएं तो हमारे अंदर सुख और शांति और सहन शक्ति बढ़ेगी। omshanti इसके साथ।